नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Mayank Pharmacy पर। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Brivepsy 50 mg tablet पर। दोस्तों, इस वीडियो में आपको इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देंगे, जैसे कि price, dose, content, use, side effect, benefit, सब कुछ दोस्तों आपको इस वीडियो में हम विस्तार से बताएंगे। उससे पहले आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो कर दीजिए लाइक, क्योंकि दोस्तों हमेशा इस चैनल पर मेडिसिन से संबंधित हम नई नई जानकारी लेके आते हैं। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को तो शुरू। Brivepsy 50 mg tablet जो कि टेन टैबलेट का एक स्ट्रिप है, जिसकी M R P two hundred ten rupees है। बात करते हैं इसके कंटेंट की, तो इसमें कंटेंट के रूप में Brivaracetam 50 mg दिया गया है और ये सिप्ला कंपनी द्वारा बनाई गई है। चलिए बात करते हैं इसके यूजर्स की। तो Brivepsy 50 mg tablet epilepsy में दौरे fits के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली एक anti-epileptic medicine है। इसे अकेले या कॉम्बिनेशन के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। जब तक आप इसे लेना कंटिन्यू रखते हैं तब तक ये दौरे को रोकने में हेल्प करती हैं। Brivepsy 50 mg tablet हमारे ब्रेन में असामान्य इलेक्ट्रिकल गतिविधि को संदमित करता है। आप इसे नियमित रूप से खाने के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए प्रत्येक दिन इसे एक ही समय पर लेने का ट्राई करें। डोज और कितनी बार आपको इसे लेने की ज़रूरत है यह आपके डॉक्टर द्वारा बताया जाएगा, ताकि आपको अपने दौरे को नियंत्रित करने के लिए एक सही मात्रा मिल सके। इसे धीरे धीरे आप बढ़ाया जा सकता है। आमतौर पर लंबी अवधि के रूप में इसकी सलाह दी जाती है। अगर आपको बेहतर महसूस होने लगा है तब भी डॉक्टर के सलाह अनुसार इसका सेवन कंटिन्यू रखना चाहिए। अगर आप खुराक रोक देते हैं या लेना भूल जाते हैं तो आपको और अधिक खराब दौरे आ सकते हैं। जब तक आपका डॉक्टर न कहे तब तक इस दवा का सेवन बंद न करें। ऐसा इसलिए क्योंकि दवा अचानक बंद कर देने से आपके दौरों की स्थिति और अधिक बिगड़ सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं, जैसे कि चक्कर आना, हेडेक, मिचली आना, उल्टी, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। इनमें से अधिकांश साइड इफ़ेक्ट के लिए किसी भी चिकित्सकीय सहायता की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन इनमें से कुछ गंभीर हो सकते हैं। इस दवा से इलाज कराने वाले कुछ लोगों को खुद को नुकसान पहुंचाने या मारने के विचार आए हैं। अगर आपके मूड में ख़राब बदलाव आ रहा हो तो अपने डॉक्टर से बात करें। इसे लेने से पहले अगर आपको लीवर या किडनी संबंधित कुछ समस्याएं, डिप्रेशन या आत्मघात के ख्याल या गर्भवती या गर्भधारण करने की योजना बना रही हो या स्तनपान करा रही हो तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए। माताओं को इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर परामर्श करें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। मिलूंगा एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए।